Hello guys, welcome back to my channel drama series part 11 तक की स्टोरी आपको पिछले video में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे video सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि औरन जानबूझकर रोज को एक झमेले में फंसा देती है और ढेर सारी लड़कियों के साथ मिलकर रोज को मारने लगती है। तो बेचारी रोज अकेली पड़ जाती है और वो उन लोगों से अकेले नहीं लड़ पाती और वो उन लोगों से खूब मार खाती है कि तभी वहाँ पर बुआ की पूरी मंडली टपक पड़ती है और, और उन सारी लड़कियों की बैंड बजा देती है और आंटी बुआ और उनकी मंडली उन लोगों को खूब मारती है। तो रोज भी पीछे नहीं हटती और वो औरन से अपना बदला लेती है और वो औरन को खूब मारती है। तो बेचारी औरन को दबे पाँव वहाँ से भागना पड़ता है। आगे बुआ रोज से पूछती है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है, तो रोज कहती है मुझे नहीं पता, पता नहीं उन लोगों को क्या गलतफहमी हो गई थी जो वो मेरे साथ इस तरह कर रहे थे। मुझे लग रहा है ये सारा प्लान औरन का ही है। कि तभी नूना सबको पूरी बात बताती है। तो बुआ जैसे ये सुनती है कि ये सारा कारनामा औरन का था रोज को फंसाने के लिए, तो उन्हें बहुत ही गुस्सा आता है और वो औरन को मारने के लिए जाने लगती है, पर रोज उन्हें रोक लेती है और कहती है अगर हम इस तरह रिएक्ट करेंगे तो हम लोग बात को शांत नहीं बल्कि और बढ़ावा देंगे।
ये और
मुझे लगता है कि उन लोगों को उनके किए की सजा मिल चुकी है, इसलिए हमें इस बात को यहीं पर दबा देना चाहिए और आप लोगों को मुझसे प्रॉमिस करना होगा कि आप लोग ये बात किसी को भी नहीं बताएंगे। तो बेचारी बुआ प्रॉमिस तो नहीं करना चाहती और वो औरन को सबक भी सिखाना चाहती है, पर वो रोज के रोज की बात मान लेती है।
कहने और कहती
अगर मैं किसी को ना भी बताऊं पर तुम्हारे सूजे हुए चेहरे से सबको पता चल जाएगा। तो रोज कहती है मैं मेकअप से अपने चेहरे को ढक लूंगी, आप टेंशन मत लीजिए आंटी। कि तभी रोज को ऑफिस से कॉल आता है कि करण आज ऑफिस आया था कि नहीं, क्योंकि आज करण का लास्ट दिन होता है। तो रोज झूठ बोल देती है कि करण ऑफिस आया था और वो अभी मीटिंग में है। तो बुआ इस बात पर रोज को चिढ़ाने लगती है और कहती है तुम अपने पति से कहीं प्यार तो नहीं करने लगी जो तुम उसकी इतनी परवाह कर रही हो। तो रोज कहती है ऐसी वैसी कोई बात नहीं है बुआ, मैं बस इतना नहीं चाहती कि करण को ऑफिस से निकाला जाए। अगर करण को ऑफिस से निकाल दिया गया तो करण इस बात का भी इल्जाम पर ही लगाने लगेगा कि मैंने उसे जानबूझकर ऑफिस से बाहर निकाला है।
मुझ
इधर औरन घर आती है तो करण औरन का सूजा हुआ फेस देखकर पूरी तरह हैरान होता है और औरन से पूछता है कि उसके फेस पर क्या हुआ। तो औरन करण के सामने नौटंकी करने लगती है और उसे झूठी स्टोरी बताती है कि ये सब रोज ने उसके साथ किया। तो करण कहता है रोज ने तुम्हारे साथ ऐसा क्यों किया? तो औरन कहती है मैं रोज से मिलने गई थी और उसे समझाने गई थी कि वो तुम्हें तुम्हारी पोस्ट वापस दे दे, पर उसने मेरी एक भी नहीं सुनी, उल्टा मुझे थप्पड़ मारा, लेकिन मैंने उसे नहीं मारा।
और
और उसने मुझे ये भी कहा करण का जो भी है वो सब अब उसका है और वो करण से उसकी सारी प्रॉपर्टी छीन लेगी और उसे भूटी कोरी भी नहीं देगी।
उस
तो करण ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और अरुण से कहता है क्या सच में रोज ने ऐसा कहा? तो अरुण कहती है क्या मैं झूठ बोलूंगी, रोज ने ऐसा ही कहा, अगर तुम ऑफिस नहीं गए तो रोज तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी हथिया लेगी और तुम्हारे हाथ कुछ भी नहीं लगेगा, इसलिए प्लीज तुम ऑफिस जाओ और अपनी जायदाद को बचाओ। और अरुण करण के दिमाग में रोज के खिलाफ ऐसी ऐसी बातें भरती है कि करण को भी रोज पर बहुत ही गुस्सा आता है और उसे लगता है कि रोज ने ही ये सब किया है। आगे करण घर वापस आ जाता है तो नकुल करण को खूब डांटता है।
तो
करण अपने पापा की डांट सुन लेता है और सीधा रोज के पास जाता है और कहता है तुमने औरन के साथ जो भी किया तुमने बहुत बुरा किया, तुम्हें क्या लगता है कि मैं इतनी आसानी से गिव अप कर लूंगा ताकि तुम आसानी से मेरा सब कुछ हथिया लो, लेकिन मैं ऐसा होने नहीं दूंगा।
कल से ही मैं ऑफिस आऊंगा। तो रोज जैसे ये सुनती है कि करण कल से ऑफिस आएगा तो वो खुश हो जाती है। आगे रोज अपने भाई नोब को लेने के लिए एयरपोर्ट जाती है तो निम्मी भी रोज के साथ जाती है। तो निम्मी रोज से कहती है, आपका भाई भी है, इस बारे में तो हमें पता ही नहीं था। तो रोज कहती है, मोम हमेशा उसे प्रॉब्लम से दूर रखती थी ताकि वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे सके, इसलिए तुम लोगों को उसके बारे में नहीं पता। नोब माँ का बहुत ही लाडला है और सब उसे बहुत पसंद करते हैं कि तभी उधर से नोब की एंट्री होती है। तो नोब सबसे अच्छे से बात करता है और निम्मी से भी अच्छे से बात करता है। लेकिन जब नोब को ये बात पता चलती है कि निम्मी करण की बहन है तो वो ये बात सुनकर ज्यादा खुश नहीं होता और उसे एटीट्यूड दिखाता है। तो निम्मी को नोब का बिहेवियर अच्छा नहीं लगता, पर वो इस बात को माइंड नहीं करती। इधर करण रोज के प्रोजेक्ट को चोरी करके नकुल के पास लेकर आ जाता है और कहता है कि ये प्रोजेक्ट उसने बनाया है। तो नकुल को इस बात पर बिलीव नहीं होता और कहता है, मुझे पता है ये प्रोजेक्ट रोज नहीं बनाया है, तुमने उसके प्रोजेक्ट को चोरी की है ना। तो करण इतनी सफाई से अपने पापा के सामने झूठ बोलता है कि उसके पापा भी दंग रह जाते हैं। तो नकुल कहता है, अगर रोज नहीं होती तो मैं तुम्हें कब का ऑफिस से निकाल चुका होता। तो करण कहता है, आपके कहने का क्या मतलब है? तो उसके पापा बताते हैं कि उसके पास मात्र एक ही दिन बचा था, अगर उस दिन वो काम पर नहीं आता तो उसे कंपनी से बाहर निकाल दिया जाता। तो करण को फाइनली ये बात पता चलती है कि रोज ने उसकी हेल्प की है उसके पोजीशन को बचाने के लिए, ना कि वो उसे कंपनी से निकालना चाहती है। तो बेचारा करण पूरी तरह कंफ्यूज हो जाता है कि आखिरकार झूठ कौन बोल रहा है, औरन या रोज। आगे रोज नोब को घर लेकर आती है तो सब उसका अच्छे से वेलकम करते हैं। तो निम्मी भी उससे अच्छे से बात करती है, पर नोब उससे अच्छे से बात नहीं करता। तो निम्मी को बहुत ही बुरा लगता है और वो गुस्से से वहाँ से चली जाती है। आगे नोब अपनी बहन पर बहुत ही गुस्सा करता है कि उसने उससे इतनी बड़ी बात क्यों छुपाई। तो रोज कहती है, अगर मैं तुम्हें बता भी देती तो क्या होता, वैसे भी अब इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल गया है, इसलिए ज्यादा टेंशन मत लो। तो नोब कहता है, आपको क्या लगता है इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल गया है? आपका सौदा करके आपको एक ऐसी शादी में रहना पड़ रहा है जिस शादी से आप खुश नहीं हैं। आपका पति एक नंबर का लड़की बाज है और आपका पति क्या क्या कारनामे करता है वो पूरी दुनिया को पता है। तो रोज कहती है, करण उतना भी बुरा नहीं है, वो दिल का अच्छा है, बस उसे समझने की जरूरत है। तो नॉब कहता है, कहीं आपको उससे प्यार तो नहीं हो गया? तो रोज कहती है, तुम्हारा दिमाग क्या खराब हो गया है, मुझे उससे प्यार क्यों होगा? कि तभी नोब की नजर रोज के सूजे हुए चेहरे पर पड़ती है। तो नोब कहता है, क्या आपका पति आपको मारता है? आपका चेहरा इतना सूजा हुआ क्यों है? क्या आपकी सास आप पर अत्याचार करती है? तो रोज कहती है, तुम कितने टीवी ड्रामास देखते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ के सारे लोग मुझे अच्छे से ट्रीट करते हैं और अगर मुझसे कोई भी पंगा लेगा तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी बहन उसका मुंह तोड़ जवाब नहीं देगी? तो नोब कहता है, अगर ऐसी बात है तो फिर आपका चेहरा सूजा हुआ क्यों है? तो रोज नोब को पूरी बात बताती है। तो नोब ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड ही हो जाता है। दूसरी तरफ कोमल को जब पता चलता है कि रोज का भाई नोब उसी के घर में रह रहा है तो वो इस बात का बहुत बड़ा बवाल मचाती है और नकुल के साथ लड़ाई करने लगती है। उसने बिना उससे पूछे नोब को यहाँ पर रहने की इजाजत कैसे दे दी, पर नकुल उसकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देता कि तभी वहाँ पर नोब भी आ जाता है। तो कोमल नोब से भी अच्छे से बात नहीं करती। वेल आपको यहाँ पर इन लोगों का फैमिली ड्रामा भी देखने को मिलेगा। आगे रोज किचन में काम कर रही होती है कि तभी उधर से करण आता है। तो करण रोज के चेहरे को सूजा हुआ देखकर पूरी तरह हैरान होता है और रोज से पूछता है कि तुम्हारे चेहरे को क्या हुआ। तो रोज कहती है, तुम्हें मेरी कब से परवाह होने लगी, तुम जाओ ना और की परवाह करो, वही तो तुम्हारे लिए सब कुछ है ना। तो करण कहता है, बात मत पलटो, बताओ तुम्हारे फेस को क्या हुआ। तो रोज करण को कुछ भी नहीं बताती। तो करण कहता है, मैं तुम्हारा पीछा तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक तुम मुझे पूरी बात नहीं बता देती।
और इसी चक्कर में दोनों में खींचातानी होने लगती है कि तभी उधर से नोप आ जाता है और नोप को ये गलतफहमी हो जाती है कि करण रोज के साथ बदतमीजी कर रहा है, जिस चक्कर में नोप करण को खींचकर एक मुक्का मारता है। आगे वहाँ पर दोनों की फैमिली भी आ जाती है और दोनों को शांत करवाकर उनके रूम में भेज देती है। आगे निम्मी करण से पूछती है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है, अगर उन्हें अपनी बीवी के साथ रोमांस ही करना था तो वो कमरे में करते, वो बाहर क्या कर रहे थे। तो करण कहता है तुम्हें कोई गलत फहमी हो गई है, मैं कोई इसके साथ रोमांस नहीं कर रहा था, मैं तो उसके सूजे हुए चेहरे के बारे में पूछ रहा था। तो निम्मी कहती है मुझे भी कुछ और लग रहा है, वो लोग उस दिन पूरे दिन गायब थे, पता नहीं उस दिन उन लोगों के साथ क्या हुआ था। इधर रोज भी नोब को बताती है कि उसे गलत फहमी हो गई थी, करण उसके साथ बदतमीजी नहीं कर रहा था, बल्कि वो तो उसके फेस के बारे में पूछ रहा था कि तभी वहाँ पर निम्मी आ जाती है। तो नोब निम्मी से अच्छे से बात नहीं करता, उल्टा उसे उखड़े उखड़े अंदाज में बात करता है। तो निम्मी को भी गुस्सा आ जाता है और वो कहती है क्या मैंने तुम्हारा कुछ बिगाड़ा है जो तुम मुझसे इस तरह बात कर रहे हो। तो नोब कहता है ऐसा तुमने कुछ भी नहीं किया। तो निम्मी कहती है मैं यहाँ पर तुम्हारे लिए मेडिसिन लेकर आई थी, ये लो मेडिसिन अपने हाथ में लगा लेना और अपने मुंह पर भी लगा लेना ताकि तुम्हारा कड़वा जबान मीठा हो सके। और निम्मी उल्टा उसे ही चार बातें सुनाकर वहाँ से चली जाती है और बेचारा नोब देखता ही रह जाता है। आगे करण सोया हुआ होता है तो रोज उसके चेहरे पर आइस पैक लगाती है और उसे बड़े प्यार से देखती है। उसके बाद वो वहाँ से चली जाती है। तो करण सोया हुआ नहीं, वो ये सब देख रहा होता है और वो ये सब देखकर स्माइल करता है। अगले दिन नोप और बुआ अपने घर जाने लगते हैं तो रोज और नकुल उन दोनों को सी ऑफ करते हैं। आगे नोप अपने घर जाता है तो रूना नोप को देखकर बहुत खुश होती है और अपने बेटे का अच्छे से वेलकम करती है। आगे करण और रोज ऑफिस जाते हैं कि तभी उधर से नूना आती है और रोज को ये बात बताने की कोशिश करती है कि करण ने उसके प्रोजेक्ट को चोरी की है, पर करण नूना को उसकी बात कंप्लीट करने ही नहीं देता और रोज ये सब समझ जाती है। आगे वो लोग प्रेजेंटेशन देने के लिए मीटिंग रूम में जाते हैं तो नकुल उस प्रोजेक्ट के असली ओनर को प्रेजेंटेशन देने को कहता है। तो करण उठ जाता है तो नकुल कहता है मैंने इस प्रोजेक्ट के असली ओनर को प्रेजेंटेशन देने को कहा है। तो करण कहता है मैंने ही ये प्रोजेक्ट बनाया है और रोज भी करण का ही साथ देती है। तो करण बहुत ही अच्छे से प्रेजेंटेशन देता है तो सबको उसका प्रेजेंटेशन बहुत ही पसंद आता है। आगे नूना रोज को कहती है तुम्हें पता है ना वो प्रोजेक्ट तुम्हारा था, फिर तुमने कुछ कहा क्यों नहीं। तो रोज कहती है करण को हमेशा लगता है कि मैं उसे नीचा दिखाने की कोशिश कर रही हूँ और उसके पोजीशन को छीनने की कोशिश कर रही हूँ। अगर वो ये सब करके खुश है और उसमें कुछ भी बदलाव आता है तो मैं ये सब करने के लिए तैयार हूँ। मैं बस इतना चाहती हूँ कि करण अपनी जिम्मेदारी को समझे और अपनी लाइफ को सीरियसली ले। इधर करण भी ये सब सुन लेता है और उसे लगता है कि रोज उतनी भी बुरी नहीं है जितना वो उसे समझता है, वो हमेशा उसकी भले के बारे में ही सोचती है। आगे नकुल करण पर बहुत ही प्यार बरसाता है और कहता है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरा बेटा इतना बदल जाएगा, तुमने आज जो प्रेजेंटेशन दिया उसे देखकर मेरा दिल खुश हो गया। शाबाश बेटा, तुम धीरे धीरे बदल रहे हो और मुझे तुम्हारा यही बदलाव बहुत पसंद आ रहा है। तो करण अपने पापा को ये बात बताना चाहता था कि ये प्रोजेक्ट उसका नहीं है, पर वो अपने पापा की खुशी में ये बात उन्हें नहीं बता पाता। आगे मिनिस्टर विला औरन को लेकर नकुल के ऑफिस में आते हैं तो नकुल मिनिस्टर विला से पूछता है आखिरकार वो लोग यहाँ पर क्या करने के लिए आए हैं। तो मिनिस्टर विला उन लोगों को पूरी सच्चाई बता देता है कि औरन ने रोज के साथ क्या कांड किया था और मिनिस्टर विला औरन को रोज से माफी भी मांगने को कहता है। तो करण ये सब सुनकर तो पूरी तरह चौंक ही जाता है और वो औरन से पूछता है उसने ऐसा क्यों किया।
तो औरन भी अपनी दिल की सारी भड़ास निकाल देती है और कहती है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हारी मंसूबे को नहीं समझ रही? मुझे पता है तुम अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए मेरे पास आते हो, लेकिन तुम प्यार अपनी वाइफ से करते हो, इसलिए तुमने अभी तक उसे डाइवोर्स नहीं दिया। और औरन करण को खूब बुरा भला कहती है और वो रोज को मारने के लिए भी जाती है, पर मिनिस्टर विला सबके सामने औरन को खींचकर एक थप्पड़ मारता है और मिनिस्टर विला औरन को रोज से माफी भी मांगने को कहता है, पर औरन रोज से माफी नहीं मांगती, उल्टा गुस्सा करके वहां से चली जाती है। इधर नकुल को बहुत ही बुरा लगता है करण के इस हरकत से और रोज के लिए भी बहुत बुरा लगता है। आगे करण को अपने किए पर बहुत ही अफसोस होता है तो निम्मी कहती है, अगर आपको इतना ही अफसोस हो रहा है तो अपने दिल से पूछिए कि आप रोज के लिए क्या फील करते हैं। तो करण कहता है, मुझे खुद नहीं पता कि मैं रोज के लिए क्या फील करता हूँ। तो निम्मी कहती है, तो फिर पता कीजिए। आगे करण रोज से माफी मांगता है तो रोज कहती है, अपनी माफी अपने पास रखो, जाकर पापा से बात करो, तुम्हारी इस हरकत से पापा को बहुत ही चोट पहुंची है। तो करण कहता है, ठीक है मैं पापा से माफी मांग लूंगा। इधर नकुल समझ जाता है कि मिनिस्टर विला ने ये सारी हरकत क्यों की है, उसने ये जानबूझकर किया ताकि वो रोज को अपनी साइड ले सके। तो नकुल सीधा मिनिस्टर विला के पास जाता और कहता है, मुझे पता है तुमने ये सारी हरकत क्यों की, लेकिन चाहे तुम कुछ भी कर लो, मैं तुम्हारे साथ कोई भी प्रोजेक्ट नहीं करूंगा और इन सब के बीच में मेरी बहू को घसीटना बंद करो, अगर तुमने दोबारा ऐसी कोई हरकत की तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और नकुल ये कहकर वहां से चला जाता है। तो मिनिस्टर विला को नकुल पर बहुत ही गुस्सा आता है। आगे रोज और करण घर आते हैं तो करण अपनी माँ से पूछता है कि पापा कहाँ पर है। तो कोमल करण को बताती है कि उसके पापा मिनिस्टर विला से मिलने गए हैं और वो भी बहुत ही गुस्से में कि तभी उधर से नकुल आता है। तो करण नकुल से बात करने की कोशिश करता है पर नकुल करण से बात नहीं करता क्योंकि वो बहुत ही थक गया होता है। दूसरी तरफ रोज अपने भाई को पूरी बात बता रही होती है तो उसका भाई ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और कहता है, मिनिस्टर विला इतना अच्छा है पर उसकी बेटी तो एक नंबर की चुड़ैल है। कि तभी वहाँ पर करण आ जाता है तो रोज अपने भाई का कॉल कट कर देती है। तो रोज के साथ फ्लर्ट करता है तो रोज कहती है, तुमने पापा से बात की, क्या पापा ने तुम्हें माफ कर दिया? तो करण कहता है, कल मेरे लिए आइस पैक बनाकर रखना क्योंकि कल मेरी सामत आने वाली है। अगली सुबह करण की सारी गर्लफ्रेंड जिसके साथ करण ने फ्लर्ट किया होता है और उससे झूठे झूठे वादे किए होते हैं, वो सारी लड़की करण को थप्पड़ मारती है क्योंकि नकुल ने करण को यही सजा दी होती है कि वो सारी लड़कियों से माफी मांगे जिसके साथ उसने गलत किया है। तो करण उन सारी लड़कियों से माफी मांगता है और वो सारी लड़कियां करण को खींचकर थप्पड़ मारती है, जिससे बेचारे करण का मुंह तो पूरी तरह सूज जाता है। तो नकुल को अपने बेटे की ऐसी हालत देखकर बिल्कुल भी दया नहीं आती और वो कहता है, तुम्हें जो सजा मिली है वो तो बहुत कम है, तुमने इतने सारे कारनामे किए हैं ना, तुम्हें तो इससे भी बड़ी सजा मिलनी चाहिए, लेकिन अभी के लिए तुम्हारे लिए ये सब काफी है। आगे नकुल रोज से मिनिस्टर विला के बारे में पूछता है कि आखिरकार उन दोनों के बीच क्या चल रहा है। तो रोज नकुल को पूरी स्टोरी बता देती है कि मिनिस्टर विला के साथ उसने क्या क्या बातें की। तो नकुल ये बात रोज को नहीं बताता कि मिनिस्टर विला जानबूझकर उसे अप्रोच कर रहा है ताकि वो अपने गंदे कामों में उसका इस्तेमाल कर सके। तो नकुल कहता है, तुम फूड फेयर में जा रही हो ना, तो जाओ और पूरी मेहनत से काम करो। तो रोज कहती है, ठीक है पापा, और वहां से वो चली जाती है। तो निम्मी नकुल को कहती है, पापा आपने रोज को पूरी बात क्यों नहीं बताई? तो नकुल कहता है, जब उसे इस बारे में कुछ पता ही नहीं तो मैं उसे उन सारी बातों के बारे में बताकर परेशान क्यों करूं, मैं ही इन सारे मामलों को हैंडल कर लूंगा, तुम टेंशन मत लो। दूसरी तरफ नौप और रूप उस फूड फेयर की पूरी तैयारी कर लेते हैं। तो ना कहती है, हमने फूड फेयर की पूरी तैयारी तो कर ली है, पर हम लोग इतने सारे लोग हैं, हम लोग बैंकॉक में रहेंगे कहाँ? तो नौप कहता है, आप टेंशन क्यों ले रही है मॉम, वहाँ पर रोज का ससुराल है, जब वहाँ पर आपके समधी का इतना बड़ा घर है तो हम उसी घर में रहेंगे ना। तो रूना कहती है, इस तरह किसी के घर में बिना बताए रहना अच्छी बात नहीं है, हमें कोई और इंतजाम करना चाहिए। तो नोब कहता है, अगर हमने बाहर कोई इंतजाम किया तो बहुत खर्चा आ जाएगा मॉम, एक बार उन लोगों से बात करके तो देखिए। तो रूना परेशान हो जाती है। इधर रोज मैं सबको बता देती है कि फूड फेयर जब तक खत्म नहीं हो जाता उसकी फैमिली उसी घर में रहेगी। तो सारे लोग इस बात से एग्री तो कर जाते हैं, पर कोमल इस बात पर ऑब्जेक्शन लगाने लगती है और वो कहती है कि मैं किसी को भी इस घर में नहीं रहने दूंगी, मेरा घर कोई होटल नहीं है कि जब जिसका मन करे वो यहाँ पर रहने के लिए आ जाए। और कोमल इस बात पर हंगामा करने लगती है। लेकिन जब कोमल को ये बात पता चलती है कि फूड फेयर को मिनिस्टर विला ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो वो इस बात पर वो उन लोगों को रहने की परमिशन दे देती है, क्योंकि कोमल को किसी भी सेलिब्रिटी के साथ घूमना और उसके साथ जान पहचान बढ़ाने में बहुत ही मजा आता है और वो ये सब इंजॉय करती है, क्योंकि उसे लगता है कि ये सब करने से उसका रुतबा बढ़ता है। आगे करण रोज के पास जाता है और कहता है, मैं भी तुम्हारे फूड फेयर में हेल्प करना चाहता हूँ। तो रोज कहती है, तुम और हमारी हेल्प करोगे? तुम्हें तो क्लारा से नफरत है ना, तुम तो उसकी स्मेल देखते ही उल्टियाँ करने लगते हो, तुम कैसे हमारी हेल्प करोगे? तो करण कहता है, मैं बर्दाश्त कर लूंगा। आगे रोज क्लारा से बना हुआ खाना खाने को देती है करण को, तो करण नहीं खाता, तो रोज उसे जबरदस्ती खिलाती है। तो करण जैसे एक बाइट खाता है तो उसे वो खाना बहुत ही पसंद आता है और उसके बाद वो बड़े चाव से वो खाना खाता है। तो रोज ये सब देखकर हैरान होती है पर स्माइल भी करती है। आगे फूड फेयर का दिन आ जाता है तो रूना और उसकी पूरी फैमिली फूड फेयर में जाकर अपनी दुकान लगा देते हैं ताकि वो अपने प्रोडक्ट का प्रमोशन कर सके और शायद वहाँ पर उन्हें कोई अच्छा सा स्पॉन्सर मिल जाए जिससे उनका बिजनेस फिर से चलने लगे। तो वहाँ पर नकुल की भी फैमिली उन लोगों को सपोर्ट करने के लिए आती है। तो कोमल वहाँ पर भी अपने टोन में ही बोलती है और कहती है, मैं यहाँ पर तुम लोगों को सपोर्ट करने नहीं आई हूँ, बल्कि मैं तो यहाँ पर मिनिस्टर विला से मिलने के लिए आई हूँ और मैं उन्हीं से मिलने के लिए जा रही हूँ। और कोमल अपने बेटे को भी अपने साथ जाने को कहती है, पर करण नहीं जाता, तो कोमल अकेले ही चली जाती है। तो नकुल करण को कहता है, तुम्हें भी जाना चाहिए, तुम रोज के साथ चले जाओ। और नकुल उन दोनों को इसी बहाने एक साथ वहाँ से भेज देता है। आगे रूना नकुल से पूछती है, आपका बेटा कैसा है, क्या उसमें थोड़ा सा भी सुधार आया? तो नकुल कहता है, मेरा बेटा पहले से बिल्कुल बदल गया है, अब वो अच्छा कर रहा है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरा बेटा इतना जल्दी बदल जाएगा, ये सब रोज की वजह से हुआ है। इधर मिनिस्टर विला सबके सामने अपना प्रवचन देते हैं और उस फूड फेयर ऑर्गेनाइजेशन का उद्घाटन करते हैं और उसके बाद सबके दुकानों पर जाकर उनसे मिलते हैं। लेकिन स्पेशली रोज के दुकान पर जाकर मिनिस्टर विला उन लोगों से अच्छे से बात करते हैं और उन लोगों को हर सुविधा देने की कोशिश करते हैं और अपनी चापलूसी वाली बातों से उन लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। पर नकुल को ये सब पता होता है कि ये मिनिस्टर विला ये सब क्यों कर रहा है। तो नकुल मिनिस्टर विला को टोंट भी मारता है कि वो बिना किसी मतलब के किसी के साथ भी अच्छे से पेश नहीं आता। तो बेचारे मिनिस्टर विला का तो मुंह बंद हो जाता है और वो अपना सड़ा हुआ फेस लेकर वहां से चला जाता है। इधर नोप और निम्मी में भी कुत्ते बिल्ली की तरह लड़ाई चलती रहती है। नोप हमेशा निम्मी को नीचा दिखाने की कोशिश करता है और निम्मी हमेशा नोप की सारी बकवासें सुन लेती है, लेकिन इस बार वो नोप को मुंह तोड़ जवाब देती है। तो नोप को भी गुस्सा आ जाता है और वो निम्मी को कुछ कहने ही वाला होता है, उससे पहले निम्मी रूना के पास चली जाती है और नोप की शिकायत लगाने लगती है। तो रूना नोप को ही डांटती है और कहती है, इतनी अच्छी बच्ची है, तुम उसके साथ इस तरह पेश क्यों आ रहे हो? अगर तुमने दोबारा इसे तंग किया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी और घर जाकर तुम्हें खूब पीटूंगी। तो बेचारा नोब कुछ भी नहीं कह पाता और निम्मी ये सारा कारनामा करके बहुत खुश होती है। आगे नकुल और कोमल फूड फेयर से चले जाते हैं क्योंकि उन्हें बाहर कोई काम होता है, तो रोज उन लोगों को छोड़ने के लिए जाती है। इधर करण रोज को ढूंढ रहा होता है कि तभी उसकी मुलाकात रूना से हो जाती है। तो रूना करण को बताती है कि रोज उसके मॉम डैड को छोड़ने के लिए बाहर गई है। तो करण कहता है ठीक है। तो रूना कहती है क्या तुम्हें कोई काम था, क्या तुम्हें घर जाना है, क्या तुम्हारे पास कोई कार नहीं है? तो करण कहता है मेरे पास कार नहीं है। तो रूना कहती है तुम यहीं पर रोज का इंतजार करो, रोज आ जाएगी तो मैं उसे कहूंगी तुम्हें घर छोड़ दे, मुझे पता है तुम्हें प्लारा से नफरत है इसलिए तुम इसकी स्मेल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते, लेकिन कुछ देर यहाँ पर बैठो, रोज जैसे ही आएगी मैं उसे कहूंगी कि वो तुम्हें घर छोड़ दे। तो करण कहता है मैं घर जाना नहीं चाहता, मैं आप लोगों की हेल्प करना चाहता हूँ। तो रूना जैसे ये सुनती है उसे तो बहुत बड़ा सदमा ही लग जाता है। आगे रोज आती है तो रूना कहती है करण तुम्हारा इंतजार कर रहा है, जाओ उसके पास। आगे रोज करण के लिए खाना लेकर आती है और रोज करण की ऐसी हालत देखकर परेशान होती है और करण को कहती है अगर तुम्हें यहाँ पर बर्दाश्त नहीं हो रहा तो तुम घर जा सकते हो। तो करण कहता है मैंने तुम्हें कहा था ना कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा तो मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। आगे रोज करण को कहती है ये लो खाना, तुम कुछ खा लो, वैसे भी तुमने कुछ नहीं खाया है। तो करण कहता है मैं ये नहीं खा सकता, इसमें भी प्लारा मिला हुआ होगा। तो रोज कहती है इसमें कोई प्लारा नहीं मिला हुआ है, तुम खाकर तो देखो। और रोज अपने हाथों से करण को खिलाती है तो करण उसका हाथ पकड़ लेता है। तो रोज करण को ही देखती रह जाती है। वेल आपको यहाँ पर इन दोनों का क्यूट सा मोमेंट भी देखने को मिलेगा। इधर सारी फैमिली उन दोनों के प्यार को देखकर फूले नहीं समाती। आगे वो लोग अपना सामान बेचकर घर आते हैं और घर आकर पार्टी करते हैं क्योंकि आज उन लोगों का सामान बहुत ही अच्छा बिका हुआ होता है और उन लोगों को ढेर सारी आमदनी भी हुई होती है, जिस वजह से आज वो लोग सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं। तो नोब सबको ड्रिंक देता है पर निम्मी को ड्रिंक नहीं देता। तो निम्मी कहती है तुमने मुझे ड्रिंक क्यों नहीं दिया? तो नोब कहता है तुम्हारी दूध पीने की उम्र है इसलिए शराब मत पियो। और नोब यहाँ पर भी निम्मी को टीज करता है। आगे नोब रोज को भी ड्रिंक देता है तो रोज कहती है मैं ड्रिंक नहीं करूंगी। तो करण इस मौके का फायदा उठाता है और रोज को टोंट मारता है, अरे ये संभाल ही नहीं सकती, ये क्या पिएगी। तो रोज को भी गुस्सा आ जाता है और वो करण को दिखाने के लिए ड्रिंक कर लेती है और बेचारी बहुत ज्यादा ही ड्रिंक कर लेती है। आगे करण रोज को संभालते हुए रूम में लेकर आता है तो रोज रूम में जाकर बहुत ही अजीब अजीब हरकत करती है और करण को खूब बुरा भला कहती है। तो बेचारा करण रोज की ऐसी हालत देखकर तो पूरी तरह परेशान हो जाता है। आगे रोज करण को कहती है क्या तुम अब भी मुझसे प्यार करते हो? तो करण ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। तो रोज कहती है क्या तुम्हारे दिल में अब भी मेरे लिए वही फीलिंग्स है जो पहले थी? तो करण ये बात सुनकर रोज की आंखों में देखता ही रह जाता है और दोनों एक दूसरे को Kiss करने ही वाले होते हैं कि उससे पहले ही रोज सो जाती है और करण कुछ भी नहीं कर पाता। तो रोज नशे की हालत में भी करण को खूब बुरा भला कहती है। तो करण कहता है तुमने मुझे आज जितना तंग किया है उसका डबल गुना तंग मैं तुम्हें कल करूंगा। और करण रोज के सारे कपड़े उतार देता है और वहाँ का सीन ऐसा बना देता है कि उन दोनों के बीच सच में कल रात कुछ न कुछ जरूर हुआ था। और करण ये सारा कारनामा करके आराम से जाकर सो जाता है। अगली सुबह जब रोज की नींद खुलती है और वो अपने आप को इस हालत में पाती है वो तो पूरी तरह सदमे में ही चली जाती है और सारा इल्जाम करण पर लगाने लगती है। तो करण कहता है मेरी प्यारी वाइफ, क्या तुम भूल गई कि कल रात तुमने मेरे साथ क्या किया था? मैंने तुम्हारे साथ कोई जबरदस्ती नहीं की, बल्कि तुमने मेरे साथ ज़बरदस्ती की और मेरी इज़्ज़त पर हाथ डाला। तो रोज को कल की थोड़ी थोड़ी बातें याद आती है और उसे सच में लगता है कि उसने ही करण की इज़्ज़त पर हाथ डाला, ना कि करण ने उसके। और करण रोज को इतना परेशान करता है कि बेचारी रोज पूरी तरह पागल ही हो जाती है कि तभी वहाँ पर नोप आ जाता है और उन दोनों को ऐसी हालत में देख लेता है। तो करण रोज को कहता है, मेरी प्यारी वाइफ, क्या तुमने अपने भाई को तमीज नहीं सिखाई है कि किसी भी कपल के रूम में इस तरह घुसना अच्छी बात नहीं होती? तो नोप उन दोनों को इस तरह देखकर तो पूरी तरह सदमे में ही चला जाता है और बिना कुछ कहे वहाँ से चला जाता है। आगे करण ये कारनामे करके बहुत ही खुश हो रहा होता है और रात की बातों को याद करके तो उसके दिल में लड्डू फूट रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर निम्मी आ जाती है और करण को इस तरह बिहेव करते हुए देखकर तो वो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और अपने भाई से पूछती है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। तो करण बताना नहीं चाहता, पर निम्मी के फोर्स करने पर करण उसे पूरी बात बता देता है। तो निम्मी ये सब सुनकर खूब हंसती है कि उसका भाई एक प्ले बॉय है, लेकिन अपनी ही वाइफ के साथ कुछ भी नहीं कर पाया। तो करण उसे चुप कराता है, उससे प्रॉमिस लेता है कि वो ये बात रोज को ना बताए जब तक वो रोज को जी भर चिढ़ा नहीं लेता। आगे वो लोग फ़ूड फेयर में जाते हैं तो वहाँ पर नोप रोज को चिढ़ाने का एक मौका नहीं छोड़ता और उसे कल रात की सारी बातें याद दिलवाने की कोशिश करती है। तो रोज को भी गुस्सा आ जाता है और वो नोब को कहती है, आखिरकार तुम मुझसे क्या चाहते हो, तुम मुझे इस तरह टॉर्चर क्यों कर रहे हो? तो नोब कहता है, तुम दोनों की शादी तो एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज थी ना, कहीं तुम अपने पति से प्यार तो नहीं करने लगी? अगर तुम अपने पति से प्यार नहीं करती तो तुम उसके साथ रात नहीं बिताती। तो रोज ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है, मैं उससे प्यार नहीं करती। तो नोब कहता है, अगर तुम उससे प्यार नहीं करती तो तुम दोनों के बीच वो नहीं होता जो कल रात तुम दोनों के बीच हुआ। मैं तो ये सोच सोच कर डर रहा हूँ कि अगर तुम कहीं प्रेग्नेंट हो गई तो तुम दोनों अपने बच्चे को कैसे संभालोगे, क्योंकि तुम्हारा पति तो एक नंबर का लड़की बाज है। और नोब रोज को प्रेगनेंसी के नाम पर खूब डराता है तो बेचारी रोज भी पूरी तरह टेंशन में आ जाती है कि तभी वहाँ पर रावत आ जाता है और उन दोनों की सारी बातें सुन लेता है और रावत को भी पता चल जाता है कि करण और रोज के बीच कल रात क्या हुआ। तो बेचारा रावत ये सब सुनकर तो पूरी तरह सदमे में ही चला जाता है और बेचारे का दिल पूरी तरह टूट जाता है। इधर नकुल साइट पर जा रहा होता है वहाँ की जांच पड़ताल करने के लिए। तो निम्मी कहती है, पापा मैं आपके साथ चलूं? तो नकुल कहता है, तुम वहाँ पर जाकर क्या करोगी, मैं करण के साथ चला जाऊंगा। और नकुल करण के पास जाता है तो वहाँ जाकर देखता है कि करण अपनी वाइफ से बात कर रहा है। तो नकुल ये सब देखकर बहुत खुश होता है और वो करण को डिस्टर्ब नहीं करता और वो अकेले ही चला जाता है। इधर करण रोज को परेशान करने का एक मौका नहीं छोड़ता और कहता है, कल रात तुमने मेरा फायदा उठाया है, इसलिए तुम्हें इसका हर्जाना भरना ही होगा। शाम में मैं फूड फेयर पे आऊंगा तो मेरे लिए अच्छा सा खाना ऑर्डर करके रखना, समझी? तो रोज भी पूरी तरह पागल हो जाती है और कहती है, तो क्या हुआ अगर हम दोनों के बीच कुछ हो भी गया, हम दोनों ही अडल्ट हैं, इसलिए कल की रात की बात भूल जाओ और मुझे परेशान करने के बारे में सोचना भी मत। अगर तुमने मुझे दोबारा परेशान किया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। और रोज गुस्से से कॉल कट कर देती है, पर करण बहुत ही खुश होता है रोज को इस तरह परेशान करके। इधर औरन शॉपिंग कर रही होती है कि तभी उसकी मुलाकात नोब से हो जाती है। तो औरन जैसे ही नोब को देखती है तो वो नोब की फिगर पर पूरी तरह मर मिटती है। तो नोब भी यहाँ पर अपना एक दिमाग लगाता है क्योंकि औरन ने उसकी बहन को खूब परेशान किया होता है।
तो नोब भी औरन से अपनी बहन का बदला लेने के लिए औरन के साथ फ्लर्ट करता है और उसे अपनी मीठी मीठी बातों में फंसाता है। तो औरन भी उसकी चुपड़ी चुपड़ी बातों में आ जाती है, क्योंकि नोब उसे बहुत ही पसंद होता है, क्योंकि वो बंदा बहुत ही हैंडसम होता है। आगे रावत नूना से मिलने के लिए जाता है और उसे अपने साथ डिनर पर लेकर जाता है। तो नूना कहती है, कहो तुम्हें मुझसे क्या कहना था? तो रावत उसे पूरी बात बताता है। तो नूना ये सब सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और कहती है, मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि उन दोनों के बीच सब कुछ हो गया। तो रावत कहता है, मैंने अपनी कानों से सुना है, क्या तुम मुझे सहारा दे सकती हो? मेरा दिल टूटा हुआ है और मैं अंदर से बहुत ही रो रहा हूँ और तुम मेरा इकलौता सहारा हो जिसके पास मैं अपनी दिल की सारी बातें करता हूँ। तो नूना को रावत के लिए बहुत बुरा लगता है और वो उसे अपना कंधा देती है रोने के लिए। वेल यहाँ पर इन दोनों का भी पैचअप हो जाता है। इधर मिनिस्टर विला अपनी चाल से बाज नहीं आता तो निम्मी अपने पापा को कॉल करके मिनिस्टर विला के बारे में बताती है। तो नकुल कहता है, बेटा तुम परेशान मत हो, मैं उसे उसके प्लान में कामयाब होने नहीं दूंगा। कि तभी वहाँ पर मिनिस्टर विला का आदमी नकुल को मारने की कोशिश करता है, लेकिन सही टाइम पर नोप आ जाता है और वो नकुल की जान बचा लेता है। आगे जब उन लोगों की फैमिली को इस बारे में पता चलता है तो वो लोग दौड़े दौड़े हॉस्पिटल जाते हैं। तो कोमल बहुत रोती है अपने पति की ऐसी हालत देखकर। तो करण नोब को thanks भी कहता है अपने पापा की जान बचाने के लिए। वेल आपको यहाँ पर फुल्ली फैमिली मेलोड्रामा देखने को मिलेगा। आगे निम्मी नोब के लिए जूस लेकर जाती है जो उसके पापा ने उसके लिए भेजा होता है। तो नोब उस जूस में भी कमी निकालने लगता है और निम्मी को परेशान करने का एक मौका नहीं छोड़ता। तो निम्मी भी उसे मुंह तोड़ जवाब देकर वहां से चली जाती है, लेकिन जाने से पहले उसे thanks भी कहती है उसके पापा की जान बचाने के लिए। दूसरी तरफ जब मिनिस्टर विला को पता चलता है कि उसका प्लान पूरी तरह फ्लॉप हो गया है तो वो पूरी तरह टेंशन में आ जाता है और अपने बंदे को ऑर्डर देता है कि उस बंदे को गायब कर दो जिसने नकुल पर हमला किया है, ताकि किसी को भी उसके बारे में कुछ भी पता ना चले।